हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। चलिए दोस्तों, आज हम आ गए छठे नवरात्रि पे। छठी नवरात्रि पे माँ कात्यायनी की पूजा विधि जानेंगे, मंत्र जानेंगे, रंग जानेंगे, भोग जानेंगे। और हाँ, बहुत अधिक आप लोगों के प्रश्न आ रहे हैं पूजा का शुभ मुहूर्त, तो वो भी आज के वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, माता को पुत्री रूप में प्राप्त करना ये कोई आसान बात नहीं है। माता को आप अगर पुत्री रूप में प्राप्त करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से आप बड़े तपस्वी होंगे और तब जाकर माँ आपके घर जो है जन्म लेंगी, अवतार लेंगी। तो इतना आसान नहीं है। जैसा कि आप जानते हैं, कात्यायन ऋषि की पुत्री होने के कारण माता के इस स्वरूप का नाम हम कात्यायनी कहते हैं। तो कात्यायनी कात्यायन ऋषि ने बहुत तप किया और तप के बाद माता जो है प्रसन्न हुई। तो माता ने कहा कि वर मांगो पुत्र, मैं तुम्हें वर देना चाहती हूँ। तो कात्यायन ऋषि ने कहा कि हे माँ, यदि आप मुझ पे प्रसन्न हैं तो मुझे वर दीजिए, मुझे वर दीजिए कि आप मेरे घर मेरी पुत्री बनकर आए। माता ने तथास्तु कहा और उनके घर पुत्री बनकर के आई और इसीलिए इस स्वरूप का नाम हम कात्यायनी जानते हैं। कात्यायनी देवी की पूजा से होता क्या है? तो कात्यायनी देवी की पूजा से देखिए, नवरात्रि के ये छठे दिन पूजी जाने वाली देवी है। और कात्यायनी देवी की पूजा वैसे लड़की लड़कियों के विवाह में विलंब हो रहा होता है तो कात्यायनी मंत्र का जप कराया जाता है या फिर अनुष्ठान कात्यायनी मंत्र का किया जाता है। और आश्चर्य की बात यह है कि कलयुग है, घोर कलयुग है, लेकिन ये जो उपाय है वो चमत्कार करता है, काम करता है पूरी तरह से। तो आज जो है छठा नवरात्रि है, माँ कात्यायनी की पूजा करेंगे। आज देवी की पूजा में कुछ विशेष चीजों का भोग लगाया जाता है और इसे करने से सुंदरता की भी प्राप्ति होती है। जैसे कि शहद का हर दिन के लिए अलग-अलग हम सब भोग लगा रहे हैं और हर भोग का अपना महात्म्य होता है। तो आज के भोग का भी अलग महात्म्य है। हर दिन का भोग अगर आप लगा रहे हैं तो आज देवी की पूजा, प्रार्थना, आराधना करने के बाद आप देवी के लिए वो उत्तम भोग भी लगा सकते हैं। आज देवी की पूजा में कुछ विशेष बातों का आपको ध्यान भी रखना होगा। जैसे कात्यायनी देवी का जो स्वरूप है पहले वो जान लेते हैं। इससे पहले वीडियो आपको पसंद आ रही है तो लाइक करना भूलिएगा मत। आपके लाइक से मैं तो बहुत बहुत ज़्यादा मोटिवेट होती हूँ। और हाँ, अगर चैनल पसंद आ रहा है, बातें अच्छी लग रही है, वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं तो सब्सक्राइब भी करिएगा। चलिए अब मैं बताती हूँ आपको कात्यायनी माता का स्वरूप, क्योंकि कोई भी पूजा हो गई, कोई आराधना हो गया, कोई भी देवी हो गई, जब तक आप इनके स्वरूप को नहीं जानेंगे तब तक आनंद नहीं आएगा इनकी पूजा में। तो देवी कात्यायन देवी कात्यायनी का स्वरूप जो है सुंदर और चमकीले रंग का इनका शरीर है और माता जो है बड़ी सुंदर और विशाल नेत्रों वाली हैं। माता के चार हाथ है, जिस हाथ में शंख, चक्र, गदा और त्रिशूल है। माता जो है बहुत ही सौम्य मुद्रा के इनके स्वरूप है और कहा जाता है कि आज के दिन देवी को हरे रंग का वस्त्र पहनकर पूजा करना चाहिए या फिर पीले सुनहरे रंग के वस्त्र पहनकर भी आज पूजा किया जाता है। तो आज अगर आप दिनों के अनुसार वस्त्र पहन रहे हैं तो पीले या सुनहरे रंग के वस्त्र पहनिए और देवी की पूजा करिए। देवी की जो प्रतिमा होती है वो मंद मंद मुस्कुराती हुई होती है। इसलिए कहा जाता है कि यदि बृहस्पति कमजोर है आपकी कुंडली में, किसी भी तरह से वो लाभ नहीं दे रहे हैं और बृहस्पति बहुत अशुभ प्रभाव दे रहे हैं, तो आप क्या करिए कि आप सबसे पहले तो कात्यायनी देवी की आज पूजा करिए। पूजा कैसे करना है वो बताती हूँ, लेकिन उससे पहले आपका बहुत मांगा गया मुहूर्त। दोस्तों, माँ कात्यायनी की पूजा के लिए छह बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर के और सात बजकर अड़तीस मिनट तक, छह बजकर पैंतालीस मिनट से सात बजकर अड़तीस मिनट का सुबह का समय बहुत उत्तम है। इससे पहले या बाद में आप पूजा कर लेते हैं तो कर लीजिए, लेकिन माँ कात्यायनी की पूजा या उनके स्वरूप का ध्यान आप इस मुहूर्त में रख लीजिएगा, इससे बहुत उत्तम होता है। भक्तों के ऊपर कृपा माँ की बरसती रहती है। और देवी कात्यायनी की पूजा में कुछ विशेष चीजों का ध्यान रखा जाता है। जैसे आज देवी को हम शहद का भोग लगाएंगे, शहद का भोग लगाएंगे और माँ कात्यायनी देवी का मंत्र जपेंगे, या देवी सर्वभूतेषु कात्यायनी रूपेण संस्था नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमस्तस्यै। इससे अधिक अगर आप कोई मंत्र जप रहे हैं दुर्गा जी का तो मत जपिएगा, आप दुर्गा जी का वही मंत्र जपिएगा जो आप जप रहे हों। और प्रतिदिन की दुर्गा सप्तशती जा रही है, अगर आप वो नहीं सुनते हैं तो दुर्गा सप्तशती भी सुनिए, आनंद आ जाएगा आपको। आप जान पाएंगे कि देवी का रूप कैसा है और क्या-क्या उन्होंने किया है, तो बहुत ही उत्तम होने वाला है। दुर्गा सप्तशती आप नहीं सुनते हैं तो उसे जरूर सुनिए। और हाँ, मुहूर्त मैंने बता दिया और भोग क्या लगाना है वो जान लेते हैं। दोस्तों, आज जो है देवी को शहद का भोग लगाया जाता है। कुंवारी लड़कियां शहद का भोग लगाएं और किसी भी कारण से उनकी शादी टूट रही है कि उनके चेहरे में आकर्षण नहीं है तो शहद के साथ थोड़ा कपूर मसल करके और अपने पूरे चेहरे में लगाएं। और भोग लगाने के बाद उसी शहद को आपको यूज करना है। और आप पहले प्रसाद खा लीजिए, फिर थोड़ा सा शहद आप ले लीजिए अपने हाथों पर, उसमें थोड़ा कपूर डालिए, अपने चेहरे पे लगाइए, इसे पानी से धो डालिए, इससे आपके चेहरे का आकर्षण आएगा। तो ये चीज़ कर लीजिएगा, बहुत ही उत्तम होता है। और दूसरी चीज़ है ना कि अगर आपके विवाह में विलंब हो रहा है तो आज एक काम करिएगा, बृहस्पति को मजबूत करने के लिए आप कात्यायनी मंत्र का जप कर सकते हैं। कात्यायनी मंत्र मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, क्योंकि हर समय हर स्थिति में मंत्रों को नहीं बोला जाता है, तो इस बात का विशेष आप ध्यान रखिएगा। और हाँ, जैसे कि आप कात्यायनी मंत्र का जप कर सकते हैं या फिर माता की किसी भी मंत्रों का जप आप कर सकते हैं। कात्यायनी माता कैसे प्रसन्न होती हैं, तो आज कात्यायनी माता की पूजा अविवाहित लड़के लड़कियां कर सकते हैं। आज शहद के साथ साथ केले का भी भोग लगाया जाता है।
और आप अन्य किसी को बांट भी सकते हैं ये अकेला। तो इस तरीके से करके आपको ध्यान विशेष रूप से रखना है। और माँ कात्यायनी की पूजा में आ, मंत्र तो बता दिया मैंने, भोग भी बता दिया, रंग भी आपको बता दिया। तो लड़के लड़कियां विशेषकर माँ कात्यायनी की पूजा करते हैं, इससे शीघ्र और मनवांछित या फिर मनचाहे जीवन साथी की प्राप्ति होती है। तो माँ कात्यायनी का स्वरूप बता दिया मैंने, आप ध्यान कर लीजिए और बैठकर माँ की पूजा आराम से करिएगा। जैसे माँ की पूजा कराई जा, की जाती है विशेष तौर पे उस तरह से माँ की पूजा करिएगा। बैठ जाइएगा आसन लेकर के, आसन लेकर के बैठ के और माँ का ध्यान पहले कर लीजिएगा कात्यायनी स्वरूप का। कात्यायनी स्वरूप में माँ चमकीले रंग की है, माँ ने जो है अपने हाथों में शंख, चक्र, गदा, त्रिशूल वगैरह धारण किया है। तो ये सब चीजें ध्यान करते हुए माँ का ध्यान करिए। कात्यायनी मंत्र का हो सके तो उच्चारण करिए, नहीं कर सकते हैं तो आप बस केवल कात्यायनी देव्या नमः, कात्यायनी देव्या नमः इतना बोल दीजिए तो भी हो गया। इस तरीके से करके आप माँ की पूजा आराधना कर सकते हैं। तो केवल नवरात्रि के छठे दिन इस विशेष चीज का आपको ध्यान रखना है और विशेष चीज का ध्यान रखते हुए आपको आज की पूजा करना है। तो आज विशेष उपाय मैं बता देती हूँ आपको क्या करना है। दोस्तों, आज अगर लड़के लड़कियों के विवाह में विलंब हो रहा है तो आप पीले कपड़े में सवा मीटर पीला कपड़ा ले लीजिए और सवा पाव आपको हल्दी लेना है और पीली मिठाई लेना है और ग्यारह रुपए के सिक्के लेना है। इसे बांध दीजिए, बांध कर किसी मंदिर में आप चढ़ा आइए। और हाँ, इसके साथ अगर हरी चूड़ियाँ भी आप चढ़ाती हैं देवी मंदिर में, किसी प्रसिद्ध देवी मंदिर में चढ़ाइए। कहा जाता है कि भाग्य खुल जाता है। जैसे इस पोटली को कोई खोलता है देखने के लिए, वैसे ही विवाह के योग्य रिश्ते आने प्रारंभ हो जाते हैं। तो आप आज के दिन माँ को प्रसन्न करने के लिए शीघ्र विवाह के लिए कर लीजिए। अब उनके लिए उपाय बता देती हूँ जो कि अपने घर में आराम से पूजा पाठ कर रहे हैं, जिनके शादी विवाह हो चुका है, किसी भी काम में अड़चन आ रही है, तो आप लोग एक काम करिए, आप पीली मिठाई ले लीजिए आप भी और ग्यारह रुपए ले लीजिए। और सुहागिन महिलाएं हैं तो श्रृंगार सामग्री में से कुछ सिंदूर बिंदी इस तरीके से ले लीजिए। और आप केवल इतनी ही चीजें, हल्दी ना डालें आप, और आप इसे बांधकर किसी मंदिर में आप भी दान कराएं। और जैसे ही ये पोटली खुलती है वैसे ही भाग्य के द्वार खुलते हैं। तो कर लीजिएगा। चलिए अब मैं मिलती हूँ आपसे अन्य वीडियो में। धन्यवाद। हर हर महादेव।